हाय, मैं हूँ C A Gaurav Sabharwal, A team commerce academy Indore से। भाई जैन फेब विंडो आ रही है C M A U S A exam के लिए। हम कैसे जानें कि भाई हम इन एग्ज़ाम्स के लिए तैयार हैं कि नहीं? तो भाई ये वीडियो देखते रहो और समझ जाओ कि आप इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर्ड हो कि नहीं, और अगर नहीं हो तो क्या मिसिंग है आपकी प्रिपरेशन में। आइए शुरू करें।
Welcome to Career Tuesdays on the Move. यहाँ पर हम करियर और मोटिवेशन से रिलेटेड अनबायस्ड वीडियोस बनाते हैं।
तो भाई मैं आपको सिंपल फाइव स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूँ, जो अगर आप ऑलरेडी फॉलो कर चुके हैं थम्स अप, कोई दिक्कत नहीं है, एग्ज़ाम के लिए आप तैयार हैं। बट अगर इनमें से कोई भी स्टेप आपका मिसिंग है तो उसे कंप्लीट कर लें और एग्ज़ाम के लिए आप तैयार हैं ऐसा आप मान करके चल सकते हैं। ठीक है जी, आइए शुरू करते हैं स्टेप नंबर वन से, जो ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने मैं उम्मीद करता हूँ अभी तक कंप्लीट कर लिया है। Step number one is conceptual clarity. Her concept आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर यहाँ पर होना चाहिए, नहीं है तो आप रीच आउट कर सकते हैं अपने ट्यूटर को और अपने डाउट्स वगैरह सॉल्व कर लें। दूसरी बात है, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आप हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे C M A U S A के बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। आप उनकी मदद करें, वो आपकी मदद करेंगे, और मैं भी कई बार बीच में कूद पड़ता हूँ आप लोगों के डाउट्स जो हैं सॉल्व करने के लिए। ठीक है, स्टेप नंबर टू, ठीक है जी, कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो गई। अब हमें इसे अप्लाई भी तो करना है, यानी कि एप्लीकेशन। तो भाई एप्लीकेशन के लिए चाहिए होता है डिसिप्लिन। कई सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, पढ़ते जाते हैं लगातार, बट अपनी नॉलेज को अप्लाई नहीं करते और सीखे हुए कॉन्सेप्ट को भूल जाते हैं। ये गड़बड़ बात है बहुत, ठीक है ना। तो कोशिश करें कि आपने जो भी पढ़ाई करी है साथ साथ में क्वेश्चन सॉल्व करते चले जाएं। वीकली टेस्ट इसके अंदर मैं रिकमेंड करता हूं, ताकि टॉपिक के साथ साथ, कॉन्सेप्ट के साथ साथ एप्लीकेशन भी आप उसी वक्त साइमल्टेनियसली सीखते चले जाएं। वो रिकमेंडेड होता होता है, बट कई सारे स्टूडेंट्स उस चीज़ को फॉलो कर नहीं पाते। तो यहाँ पर आ, मैं आपको ये कहूँगा कि अगर अभी तक आपने कोई भी कॉन्सेप्ट ऐसा है जिसके आपने क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करके प्रैक्टिस नहीं करें, प्लीज़ फिनिश कर लें, वेरी वेरी क्रूशियल। अपने शॉर्टकट्स के ऊपर काम करें। हुँ? कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनको पूरी तरह से सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कुछ शॉर्टकट्स अप्लाई करके जल्दी आप आंसर पे अराइव कर जाते हैं। एंड ऐसे शॉर्टकट्स जो आपका एक क्वेश्चन जिसमें आपका पचास या साठ या पचपन सेकंड लगने थे, वो अब आपका बीस सेकंड में हो जा रहा है। ऐसे शॉर्टकट्स बहुत काम में आते हैं एग्जाम के अंदर अपना टाइम का प्रेशर कम करने के लिए। Let me know in the comments down below अगर आप चाहते हैं कि ऐसे शॉर्टकट्स के बारे में मैं वीडियो फटाफट से बना दूँ। ठीक है जी, चलिए बात करते हैं तीसरे स्टेप की, which is test your weakness. अब इस पॉइंट के बारे में बात करें उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर इस चैनल पे आप आए हैं पहली बार और नहीं किया है सब्सक्राइब तो फटाफट कर लें सब्सक्राइब, क्योंकि ना ये एक सीरीज़ का पार्ट है, ये पहला एपिसोड है, ऐसे और भी एपिसोड्स आने वाले हैं।
which are going to lead up to the Jan Feb window और आपको हेल्प करेंगे C M A U S A की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने में कि भाई एग्ज़ाम डे पे आपको क्या करना है या फिर एग्ज़ाम देते समय आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, और कई सारी चीज़ें इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ में कुछ स्टूडेंट्स के पॉडकास्ट्स भी आने वाले एपिसोड में लेकर के आऊँगा जिन्होंने अभी अभी recently C M A U S A clear किया है, ठीक है ना। तो एक थोड़ा और आइडिया मिल जाएगा, फ्रेश पर्सपेक्टिव मिल जाएगा। चलें फिलहाल आगे बढ़ते हैं हम हमारे स्टेप नंबर थ्री की तरफ। वीकनेस कैसे टेस्ट करें सर? वीकनेस टेस्ट करने का मेरे हिसाब से बेस्ट तरीका होता है सेक्शन वाइज टेस्ट्स को देने का, यानी कि ऐसे प्रैक्टिस सेशन जिसके अंदर आप एक टाइम पे एक पर्टिकुलर सेक्शन को टारगेट कर रहे हैं, राइट। हर पार्ट के अंदर छः सेक्शन होते हैं, तो एक बार में एक सेक्शन को पकड़ लें और उसको सॉल्व करना शुरू कर दें। वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि कौन से सेक्शन के अंदर जो है आपकी performance up to the mark नहीं है। जहाँ पे भी आपको अपना वीकनेस पता चलता है उस कॉन्सेप्ट के ऊपर दोबारा जाएं, उसे पढ़ें, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस और सॉल्व करें, डाउट क्लियर करें, वीकनेस हो गई दूर। स्टेप नंबर थ्री में वीकनेस को टेस्ट करना है हमको। आते हैं स्टेप नंबर फोर पे, ठीक है। अब हमको एग्जाम एनवायरनमेंट का भी तो पता होना चाहिए। स्टेप नंबर फोर के अंदर आप सॉल्व करना शुरू करते हैं फुल मॉक टेस्ट। कम से कम मैं पांच मॉक टेस्ट तो रिकमेंड करता हूँ, बट जितने ज़्यादा करें उतना बढ़िया है। टाइम का ख्याल ज़रूर रखें। एक डिस्क्लेमर यहाँ पर मैं आपको और दे दूँ, पहले दो मॉक टेस्ट के अंदर सेल्फ स्टडी वालों सुन लो, पहले दो मॉक टेस्ट जो हैं चार घंटे में नहीं होते हैं, कितना भी आप कोशिश कर लो। एंड घबराना नहीं, अगर नहीं हो रहे पाँच घंटे भी लग गए चलेगा। पहले के दो मॉक टेस्ट के अंदर हमें एक्सपीरियंस चाहिए होता है, टाइम का हिसाब किताब हमें पता लगना शुरू होता है, और उसके बाद के मॉक टेस्ट आपके टाइम से होने शुरू हो जाएंगे, तो चिंता ना करें। आपको एक चीज़ मैं और बता दूं, ऑलरेडी एक वीडियो आ चुकी है a team commerce academy के मॉक टेस्ट के लिए for C M A U S A exams, and if you are looking forward for that तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, या सिंपली ऐप भी डाउनलोड आप हमारी कर सकते हैं। चलो जी, तो स्टेप नंबर फोर हो गया, मॉक टेस्ट भी हमने कर लिया। अब तो सब कुछ आ गया सर हमको, अब तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ना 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 ना, ऐसा नहीं है। स्टेप नंबर फाइव के अंदर अब हम शुरू करते हैं स्पीड प्रैक्टिस, यानी कि जो मैं अपने स्टूडेंट्स को रेकमेंड करता हूँ, मैं आपको ये बता रहा हूँ, आपको डेली बेसिस पे ना चार चार घंटे के सिर्फ दो सेशन करने हैं, ठीक है। चार घंटे का सेशन किया, पावर नैप लिया, फिर चार घंटे का सेशन किया एंड you are done, ठीक है। तो स्पीड प्रैक्टिस के अंदर हमारा गोल होता है कि हमें वो चार घंटे का प्रेशर सहने की आदत हो जाए, राइट। वो प्रेशर होने के बावजूद आप बड़े आराम से फोर आवर्स बैठ पा रहे हैं, और ये फोर आवर्स के अंदर जो क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे उनका पैटर्न भी वही होना चाहिए। फुल कोर्स का आप मॉक्स जो देते हैं वही देंगे, तो ये एक्स्ट्रा मॉक्स आप समझ लें।
राइट, जिसके अंदर आप फोर आवर्स बैठ करके प्रैक्टिस कर रहे हैं। बट आप ऐसा भी कर सकते हैं कि थोड़ा एक डिफरेंट फॉर्मेट भी रख सकते हैं कि भाई हमने थ्री आवर्स का एम सी क्यू की बजाय हमने फोर आवर्स लगातार एम सी क्यू ही दे दिया, right. You can do permutation and combination just to get the habit of sitting for four hours and doing as many questions as possible correctly in four hours, ठीक है ना। तो ये कोशिश आप करें, इसका इंतज़ाम भी a team commerce academy के मॉक्स के अंदर हमने कर रखा है, ठीक है ना। प्रैक्टिस सेशंस हमने बना रखे हैं थ्री थ्री आवर्स के, जिसके अंदर आप अपना पूरा का पूरा कोर्स जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसके बाद डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पे अलग से जाकर के उन्हें अलग से प्रैक्टिस कर सकते हैं, right. Finally step number five के अंदर स्पीड प्रैक्टिस जब आपका ये हो जाता है, स्पीड प्रैक्टिस ना आपको एग्जाम से पाँच से सात दिन पहले शुरू कर देनी चाहिए। पाँच दिन भी अगर आप ये स्पीड प्रैक्टिस कर लेते हैं तो एग्जाम डे पे आप सुपर डुपर कॉन्फिडेंस होंगे, ठीक है। तो ये थे पांच स्टेप। अगर ये पांच स्टेप कर चुके हैं तो बहुत बढ़िया बात है। इनमें से कुछ भी मिसिंग है तो इन्हें फिनिश करें, डाउट्स वगैरह आपने क्लियर करें एंड तैयार हो जाएं अपने एग्जाम्स के लिए। चिंता ना करें अगर कोई एक या दो स्टेप आपके छूट गए हैं, अभी भी समय है, शुरू हो जाएं। Now you know कि क्या क्या चीज़ें हमको करनी ज़रूरी हैं in order to make sure that we are ready for the examination. LinkedIn पर मुझे फॉलो करें, क्योंकि जो भी मैं पॉडकास्ट करता हूँ स्टूडेंट्स के साथ जो C M A U S A अभी भी क्लियर करें लास्ट अटेम्प्ट के अंदर, वो पॉडकास्ट ना सबसे पहले मैं लिंक्डइन के ऊपर डालता हूँ और full version of those podcast is available on LinkedIn. उसका एक शॉर्ट वर्जन मैं यहाँ पर यूट्यूब पर डालता हूँ, ठीक है जी। तो लिंक्डइन पे भी फॉलो कर रहे हैं, लिंक उसका भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस एपिसोड के अंदर, इस पहले एपिसोड के अंदर आपको कुछ आइडिया लगा होगा कि आपको असल में एग्ज़ाम के लिए तैयार अगर होना है तो क्या करना है, ठीक है ना। और भी एपिसोड्स आने वाले हैं एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर होने के लिए। आप क्या क्या टॉपिक्स पे चाहते हैं कि मैं वीडियो बना दूं, please let me know in the comments down below and I will start working on them as well. ठीक है जी, मिलते हैं अगले एपिसोड में।